हाय, sach jo aapko pata hona chahiye in Indian law. पर मेरे चैनल को सुनने से पहले लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वरना नहीं तो मैं नाराज़ हो जाऊंगी। हाँ, मैं जानती हूँ आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन बोलने भी क्या जाता है, शायद कोई कदरदान सुन ले। <laughs> इस चक्कर में शायद वो सब्सक्राइब कर दे, मे भी कहीं शेयर भी कर दे और मेरे फॉलोअर्स बढ़ जाएं। क्या पॉइंट पे आते हैं। पॉइंट is, खुशी क्या है? खुशी वो है जिसके बाद दुख आता है, एंड दुख क्या है? क्योंकि दुख के बाद खुशी आती है। तो अल्टीमेटली ये चलते रहते हैं आगे पीछे, जैसे आप अपने कदम चलाते हो। तो जब पहला कदम चल रहा है तो दूसरे कदम को ये अफसोस नहीं होना चाहिए कि भाई वो आगे क्यों, मैं पीछे क्यों, क्योंकि अगर ऐसा रहा तो फिर आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। यही पूरा मतलब होता है आपकी ज़िंदगी में खुशी और गम धीरे धीरे आने का, समझने का। बहुत से लोग इस चीज़ को समझते हैं और बहुत से लोग नहीं समझते हैं, शायद समझना नहीं चाहते। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ होती हैं, क्योंकि उन्होंने दुख नहीं देखा होता। लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी की ज़िंदगी में अगर दुख आया ही है तो कभी खुशी नहीं आएगी। आपको उसके लिए पेशेंस रखने पड़ेंगे और आप जो काम कर रहे हैं उसको और अच्छे से करना पड़ेगा। आपको समझना पड़ेगा कि आपने कहाँ गलती करी है और उसमें आप कैसे सुधार कर सकते हैं। किसी को समझाने की कोशिश कभी मत कीजिएगा कि आप कितने परफेक्टली उस चीज़ को कर रहे हैं और फिर भी आप उसको नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि जहां आपने ये कोशिश करी that means आप खुद एक्सेप्ट कर गए कि आपने गलती करी है, जबकि आपका दिल जानता है कि आपने पूरा हंड्रेड परसेंट दिया उस काम को करने के लिए। हो सकता है सामने वाले को नहीं पसंद आया तो आपके लिए वो दुख का पल हो गया, लेकिन क्या आप उस चीज़ को एंजॉय करना चाहेंगे? कीजिए। आप अगर अपने दुख को एंजॉय करने लग गए, आपके पास खुशी अपने आप आएगी। आपको एहसास होगा कि खुशी होती क्या है। अच्छा, एक सोचिए एक बात, आप एक सिर्फ खुश होते हैं तो आपके साथ क्या-क्या चेंजेस आते हैं? आपका जो मूड अपसेट होता है, आप गुस्से में जो होते हो वो ठीक हो जाता है। आपको भूख मतलब प्रॉपर लगनी शुरू होती है जो अच्छे से होती है टाइमली। आपका मन करता है आप आउटिंग पे जाएं, आपका मन करता है आप अच्छे से लोगों से बात करें, अच्छे मतलब गाने सुनें, या फिर लोगों से बैठ के अच्छे से बातें करें। दस और नई चीज़ें आपके दिमाग में आती है। आप क्रिएटिव भी हो सकते हैं, हो जाते हैं, मतलब कुछ नया अपने लिए ढूंढ लेते हैं। जहाँ ज़ीरो से सोच शुरू हो रही होती है, मतलब ज़ीरो आपका दिमाग होता है, वहाँ पे कुछ ना कुछ आ जाता है। मतलब एक सिर्फ खुशी की बात अपने दिमाग में सोचना और किसी चीज़ को ये समझ लेना कि ये मेरी ज़िंदगी की खुशी है, आपको कितनी सारी चीज़ें दे जाती है। दुख भी दे के जाता है। दुख आपको क्या कर लेता है? आपको नेगेटिव कर देता है, आपको स्टेप पीछे कर देता है दो। आपको ऑटोमेटिकली अपने आप पे गुस्सा आने लगता है और आप सामने वाले पे वो गुस्सा निकालना शुरू करते हो, जिसकी वजह से सामने वाला भी आपको दुख देना शुरू कर देता है।
आप हर चीज़ से इरिटेट होना शुरू हो जाते हो, ज़िंदगी को नेगेटिव लेने लगते हो और आपको लगता है मेरे साथ ही ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि आपने उस चीज़ को अपने लिए एक्सेप्ट कर लिया। आपने ये सोच लिया कि ये दुख है और ये मेरे साथ ही होगा because मेरा लक अच्छा नहीं है। छोड़ दीजिए इस चीज़ को, निकाल दीजिए अपने दिमाग से। ये सुख और दुख नाम की कोई चीज़ होती नहीं है। और एक बात फैक्ट है, ज़िंदगी में जो होना है ना वो होके रहेगा, कोई चेंज नहीं कर सकता। आपके पास सिर्फ ऑप्शंस आएंगे, लेफ्ट या राइट, आपने चूज़ करना है, स्ट्रेट या यहीं खड़े रहना है जहाँ पर हो। That is completely your choice also. So choice आपको हमेशा दी जाएगी, बट उसमें आपको क्या चूज़ करना है और आपने सही चूज़ करा या गलत, वो मैटर करता है। सो डियर, आप हमेशा खुश रहिए और हर चीज़ के लिए सोचिए कि आपके लिए जो हुआ है अच्छे के लिए ही हुआ है, शायद कुछ अच्छा सोचा होगा आपके लिए। Stay positive and stay tuned, और इसको फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलना। Okay, bye.